नमस्कार दोस्तों, QuriousWealth and QuriousBox में आप सभी का स्वागत है। आज के वीडियो में मैं पीएनबी के बारे में बात करने वाला हूं। जैसा कि आपने अगर स्टॉक मार्केट से रिलेटेड न्यूज़ को एक्टिवेट करके रखा होगा तो आपको पता चला होगा कि रिसेंटली या फ्राइडे के दिन में इस स्टॉक ने अपने बहुत ही बेहतरीन रिजल्ट डिक्लेयर किए हैं। बम्पर रिजल्ट्स इसने डिक्लेयर किए हैं। हर जगह यही बात चल रही है कि ये जो कंपनी है या ये जो बैंक है ये घाटे से मुनाफे में आई है और जिसका एक्सपेक्टेशन किसी को नहीं था उतने अच्छे रिजल्ट इस बैंक ने दिखाए हैं। तो इतनी सारी अच्छी खबर के बाद क्या हमको इस स्टॉक के अंदर या इस बैंक के अंदर करंट लेवल पे पैसे निवेश करने चाहिए, क्या हमको एंट्री लेनी चाहिए, इसके बारे में मैं डिटेल में इस वीडियो में बताऊंगा। सही लेवल्स क्या हो सकते हैं, क्या इसके लिए स्टॉप लॉस निकल के आ सकता है, नियर टर्म और लॉन्ग टर्म के हिसाब से इसके अंदर क्या टारगेट हमको नज़र आ सकते हैं, उसके बारे में मैं आपको चार्ट के ऊपर सारे लेवल्स दिखाने वाला हूं। इसके जो भी रिजल्ट आए हैं वो भी अपने इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि रिसेंटली इसने क्या रिजल्ट्स घोषित किए हैं। अगर आपको उनके बारे में या वो फिगर्स के बारे में अभी तक पता नहीं चला है तो वीडियो में आपको वो फिगर्स भी पता चल जाएगी। तो आखिरी तक आप ये वीडियो ज़रूर देखिएगा। दोस्तों, अगर आप मेरा वीडियो पहली बार देख रहे हैं या फिर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि इसी तरीके की वैल्यूएबल information आपको सही समय मिल, पे मिलते रहे स्टॉक मार्केट से रिलेटेड, और जो भी मैं Intraday strategy शेयर करता हूं उसकी भी information आपको सही समय पे मिलती रहे। तो सबसे पहले आपको जो इनके रिजल्ट्स में बताऊंगा, करंटली नेट प्रॉफिट जो है या जो बोला जा रहा है कि कंपनी लॉस मेकिंग कंपनी से प्रॉफिट मेकिंग कंपनी में आ चुकी है, तो वो आप देखेंगे कि ईयर ऑन ईयर बेसिस पे पिछले साल इसको 6.97 बिलियन का लॉस था, वहीं अभी इसने 5.86 का प्रॉफिट दिखाया है। नेट एस्टिमेट प्रॉफिट जो था वो लगभग 9 बिलियन के आसपास था, लेकिन इनका 5.06 क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस के ऊपर ये प्रॉफिट आया है। इंटरेस्ट अर्न जो इन्होंने किया है वो 187.9 बिलियन का इंटरेस्ट इन्होंने बनाया है कंपेयर टू 138.6 बिलियन के अगेंस्ट। प्रोविजंस जो हैं वो कम हुए हैं इनके, लेकिन जो नेट एनपीए था वो इनका 5.73 हुआ है 4.03 के अगेंस्ट में क्वार्टर ऑन क्वार्टर पे। ग्रॉस एनपीए में भी थोड़ी बढ़त हुई है जो कि है 14.14 कंपेयर टू 12.99 या फिर 13।
ग्रॉस एनपीए या फिर एनपीए जो होता है नॉन परफॉर्मिंग एसेट होता है, जहां से बैंक को या किसी भी कंपनी को किसी भी प्रकार का प्रॉफिट नहीं बन रहा हो उसको हम एनपीए बोलते हैं। तो अगर आप एनपीए देखेंगे वो बड़ा है, बट उसके बाद भी बैंक ने बहुत ही अच्छा प्रॉफिट बना करके दिया है। तो ये इसके मोटा मोटी जो मेजर रिजल्ट्स आपके सामने आए हुए हैं वो डिटेल्स मैंने आपको दिखाई है। तो अब इन रिजल्ट्स को देखने के बाद Stock Market में या इस पर्टिकुलर बैंक का जो Stock है वो किस तरीके से रिएक्ट करेगा वो हम चार्ट के ऊपर देखेंगे। लॉन्गर टर्म और शॉर्ट टर्म में आपको किस तरीके का व्यू बना के रखना है वो भी हम डिटेल में देखेंगे। दोस्तों ये आपके सामने मैंने पीएनबी का चार्ट ओपन किया है, इसको मैं डेली चार्ट के हिसाब से आपको दिखाता हूँ। इसमें आप देख सकते हैं लगभग 46 के आसपास का इसने हाई लगाया था। क्लोजिंग बेसिस पे अगर मैं बोलूँ तो वो 43 या 44 के आसपास का इसका क्लोजिंग हाई था। उसके बाद वापस Stock गिरा था, रीटेस्ट किया उसी लेवल को और थोड़ी बहुत गिरावट आई है। इस तरीके के रिजल्ट आने वाले हैं, ये काफ़ी लोगों को पता रहता है। उसके बाद भी अगर Stock में गिरावट आई है तो एक सोचने वाली बात हो सकती है। इतने अच्छे रिजल्ट आने के बाद Stock में एक बेहतरीन अप मूव हमको कल के या मंडे के सेशन में देखने के लिए मिल सकता है। आप ये भी देख सकते हैं कि हो सक ऐसा भी हो सकता है Stock पाँच या दस परसेंट डायरेक्टली यहाँ से मूव हो जाए, यानी कि यहाँ से ये पचास रुपये तक के लेवल कल के सेशन में पॉसिबिलिटी है। अगर अपना मार्केट पॉजिटिव ओपन होता है, मार्केट ऊपर की तरफ जाता है, तो उस कंडीशन में ये Stock यहाँ से हमको पाँच से दस परसेंट की रैली कल के सेशन में ही दिखा सकता है। तो अब आपको इस Stock के अंदर क्या करना चाहिए, अगर मैं ओवरऑल ट्रेंड आपका इसको बताऊं तो आप देख सकते हैं Stock अपने हायर ट्रेंड की तरफ ही घूम रहा है। ये डेली चार्ट के हिसाब से मैं बता रहा हूँ, हायर हाइज और हायर लोज Stock लगा रहा है। करंटली अपने हायर लोज के हिसाब से Stock ऊपर को जा रहा है और अगर कल के दिन में ये Stock 10 परसेंट ऊपर हो जाता है तो आप देख सकते हैं यहाँ से 10 परसेंट फोर्टी थ्री के हिसाब से लगभग चार रुपये का निकल के आता है, तो जो कि 48 रुपीज़ के आसपास हो जाएगा, जो कि अपना इसका प्रीवियस हाई था उसको ये ब्रेक कर देगा और ये बहुत ही ज़्यादा क्लोज हो जाएगा अपने ट्रेंड लाइन के आसपास, जो कि लगभग इसका 51 के आसपास निकल के आता है। तो उस लेवल के आसपास Stock में एक पॉसिबिलिटी है कि गिरावट आ सकती है। सही समय इस Stock के अंदर बाय करने के लिए क्या होगा वो मैं डिटेल में आपको बाद में बताता हूँ, उससे पहले वीकली चार्ट पे आपको लेके जाता हूँ। दोस्तों ये आप देख सकते हैं इसका वीकली चार्ट है, एक कैंडल एक वीक की है। लगभग 200 के आसपास Stock कोट करता था 2018 में, उसके बाद से ही जो भी गिरावट इस Stock में आई थी वो चीज़ आप देख सकते हैं, lower highs and lower lows stock में लग रहे थे।
लास्ट ईयर अप्रैल के आसपास इसने एक बॉटम बनाया था जिसको दोबारा से टेस्ट किया था इसने नवंबर के आसपास, और उसके बाद उस लेवल के आसपास स्टॉक नहीं आया है। स्टॉक अपने अप ट्रेंड मोमेंटम हमको कंसिस्टेंटली दिखा रहा है। इसके अगर मैं नीचे वाले जोन के बात करूं या जो मैं चैनल ड्रॉ करूं जिसके अंदर स्टॉक कोट कर रहा है, तो वो हमको करंटली इसका जो हायर लो है वो हमें 32 के आसपास नज़र आ रहा है। अगर आप देखेंगे यही लेवल था 32 के आसपास जहां पे स्टॉक प्रीवियसली सपोर्ट ले रहा था। अब ट्रेंड शुरू करने से पहले भी जो इसने सपोर्ट लिया था वो 32 के आसपास ही लिया था। इसको अगर मैं जोन के हिसाब से आपको दिखाऊं तो आप देख सकते हैं ये मेरा एक जोन निकल के आता है लगभग 30 से 32 रुपये, और कुछ लोग इसको 33 रुपीज़ के आसपास भी कंसीडर कर सकते हैं कि 33 रुपीज़ जो है वो मेरा एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट जोन निकल के आ रहा है। करंटली ट्रेंड के हिसाब से बोला जाए, इसके ट्रेंड लाइन जो है अपसाइड की वो मेरी माइनर सपोर्ट है, मेजर सपोर्ट मेरी 30 की है। अपसाइड में मेरा माइनर रेजिस्टेंस जो मैं बोलूँगा वो मेरा निकल के आएगा 45 का। आपको देखना है कल के दिन स्टॉक यहाँ से किस तरीके से मूव करता है। कल के दिन अगर ये स्टॉक सस्टेन करता है 45 के ऊपर तो मैं उसको रेंज ब्रेकआउट नहीं बोलूँगा या रेजिस्टेंस जो था उसको ब्रेकआउट मैं कंसीडर नहीं करूँगा, क्योंकि ये एक अच्छी खबर की वजह से स्टॉक ऊपर गया है। हो सकता है अगले कुछ दिनों में स्टॉक वापस से नीचे के लेवल पे आ सकता है। मैं इसके लिए जो स्ट्रॉन्ग सपोर्ट करंटली मैं बोलूँगा, अगर ये स्टॉक ऊपर चला जाता है तो वो 40 से 42 के आसपास का मैं बोलूँगा। तो अगर स्टॉक ऊपर निकल जाता है, सपोज 45 48 के आसपास आ जाता है, तो उसके हिसाब से आपके लिए जो नेक्स्ट और रिसेंट टर्म का जो सपोर्ट निकल के आएगा वो ये जोन निकल के आएगा 38 से 41 का आप वो सपोर्ट कंसीडर कर सकते हैं। तो अगर आप 45 के आसपास या 43 के आसपास बाय कर रहे हैं तो आप 38 के आसपास का माइनर स्टॉप लॉस लगा सकते हैं अगर आपने एक से दो महीने के लिए स्टॉक को बाय किया है। अगर आप लंबे समय के लिए बाय कर रहे हैं तो बहुत अच्छी चीज़ है, स्टॉक लंबे समय में बहुत ही अच्छे रिटर्न्स आपको बना के दे सकता है। स्टॉप लॉस लगभग 30 का आप लगा सकते हैं। कल के सेशन में हो सकता है स्टॉक ऊपर तक जाए या कुछ दिनों तक स्टॉक जो है ऊपर तक जाए, वहाँ से हमको पॉसिबिलिटी है एक डाउन साइड दिखने की, जो कि मेरे लिए प्रीवियस हाई था या हायर हाई था वो अब मेरे लिए सपोर्ट का काम करेगा। तो अगर स्टॉक इस लेवल को ब्रेक करके सस्टेन करता है तो मेरे लिए ये सपोर्ट का काम करेगा। यहाँ से स्टॉक वापस से अपसाइड की रैली दिखाएगा और उसके बाद ही हो सकता है ये जो ट्रेंड है उसको ब्रेकआउट दे। ट्रेंड ब्रेकआउट देने के बाद अब मैं आपको वीकली चार्ट पे दिखाता हूँ। यहाँ पे तो ये जो जोन निकल के आएगा लगभग 60 से 57 या 56 का, चार रुपये के आसपास का, वो मेरे लिए अगला रेजिस्टेंस का काम करेगा। ये जोन मेरे लिए ब्रेक होना बहुत ही ज़रूरी है। तो यहाँ से मेरे जो पहले टारगेट निकल के आ रहे हैं वो लगभग सिक्सटी रुपीज़ के आसपास ही निकल के आ रहे हैं। जब कभी ये ट्रेंड ब्रेक होगा, ये मेरे लिए नेक्स्ट रेजिस्टेंस का काम करेगा। ये जोन ब्रेक होने के बाद ये एक, जैसा मैंने बताया, सिक्सटी के आसपास का मेरा रेजिस्टेंस निकलेगा। ये रेजिस्टेंस ब्रेक होने के बाद स्टॉक में एक अपसाइड रैली जो कि है सत्तर तक जा सकती है। अगेन स्टॉक हो सकता है रिट्रेस हो, उसके बाद मेरा नेक्स्ट रेजिस्टेंस निकल के आएगा एट्टी के आसपास, और 80 के लेवल ब्रेक होने के बाद हमको नेक्स्ट लेवल्स देखने के लिए मिलेंगे जो कि हमको दिखा सकते हैं लगभग सौ रुपये के आसपास के लेवल। यानी कि ये रेजिस्टेंस ब्रेक होने के बाद स्टॉक फिर से इसी लेवल को रिटेस्ट करेगा और उसके बाद जा कर के ये आपको सौ रुपये के लेवल्स दिखा सकता है। बहुत से लोगों ने अभी से शुरू कर दिया होगा ये चीज़ बोलना कि पीएनबी में हमको हंड्रेड रुपीज़ तक के टारगेट दिखाई दे सकते हैं। तो यस, हमको पीएनबी में हंड्रेड रुपीज़ तक के टारगेट दिखाई देते हैं। उसके लिए जो मैं टाइम ड्यूरेशन बोलूँगा, कम से कम यहाँ से एक से डेढ़ साल या दो साल का टारगेट आपको लेके चलना है, तभी जाके हमको इस तरीके के टारगेट मिलेंगे। ऐसा नहीं है कि दो या तीन महीने में ही आपको सौ रुपये के टारगेट इसमें देखने के लिए मिल सकते हैं। ट्रेंड के हिसाब से बात किया जाए तो स्टॉक ने अपना डाउनवर्ड ट्रेंड चेंज कर दिया है। स्टॉक करंटली अपना हायर हाइज और हायर लोज वाले पैटर्न में एंटर कर चुका है। कंफर्मेशन होगा हमारा जब हमारा नेक्स्ट हाई जो है वो लगभग पचपन या पचास के आसपास आएगा और जो नेक्स्ट लो है वो हमारा पैंतालीस से चालीस के आसपास अगर आएगा तो जाके हमारा कंफर्मेशन हो जाएगा कि ट्रेंड यहाँ से चेंज हो चुका है और होने वाली बात है हमको अच्छे टारगेट इसके अंदर देखने मिल जाएंगे। रिसेंट टर्म के हिसाब से मैं बोलूँ तो मंडे ट्यूसडे ये दो ट्रेडिंग सेशन छोड़ दिए जाएं तो उसके हिसाब से आपका जो करंटली बाय और अच्छा बाय रेंज जो है वो 43 से 45 के आसपास निकल के आ सकता है, जो थोड़ा रिस्क ले सकते हैं। अगर मंडे को ये स्टॉक आपको 47 48 पे मिल रहा है तो भी बाय कर सकते हैं। लो रिस्क ट्रेडर के हिसाब से आपको 40 से 43 रुपीज़ के बीच में बाय करना चाहिए ताकि आपका जो स्टॉप लॉस है वो कम हो सके। स्टॉप लॉस इसमें हमारे लिए जो निकल के आता है वो 35 या 32 का निकल के आता है based on your risk appetite. Recent term के टारगेट्स की मैं बात करूं तो वो मुझे 58 से 60 के टारगेट नज़र आते हैं।
अगले डेढ़ से दो महीने में। उसके बाद मुझे लगभग 75 से 80 तक के टारगेट नज़र आते हैं नेक्स्ट ईयर फेब के आसपास, या उससे भी थोड़ा और ड्यूरेशन लग सकता है डिपेंडिंग ऑन किस तरीके की मार्केट की सिचुएशन है और कोरोना की जो थर्ड वेव है अगर नहीं आती है और मार्केट में कोई क्रैश नहीं होता है, उस कंडीशन में सौ रुपये तक के लेवल हमको नेक्स्ट ईयर एंड तक पॉसिबिलिटी है कि इसमें हंड्रेड रुपीज़ के लेवल्स भी देखने के लिए मिल सकते हैं। अगेन एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग पॉइंट है जिसको आपको ध्यान में रखना है, वो है कि फिर से कोई बैंक से जुड़ी हुई बुरी खबर या फिर कोई घोटाले की खबर, कोई करप्शन की न्यूज़ ना आए। तो इन चीज़ों को भी आपको कंटिन्यू ध्यान रखना है। ऐसा नहीं है कि स्टॉक एक बार खरीद लिया और उसको भूल जाओ। करंट लेवल्स जो हैं स्टॉक के वो बहुत अच्छे हैं, यहाँ से डाउन साइड रिस्क बहुत कम है, अपसाइड पोटेंशियल बहुत अच्छा है। दोस्तों उम्मीद करूंगा जो भी information मैंने आपको इस वीडियो में दी है वो आपके लिए यूज़फुल होगी।
एज अ डिस्क्लोजर आपको बताना चाहूँगा, जो भी information मैंने इस वीडियो में शेयर की है वो सिर्फ एजुकेशन पर्पज़ के लिए शेयर की है। मैं किसी को भी बाय या सेल का रिकमेंडेशन नहीं दे रहा हूँ। अगर मेरी दी हुई जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो एक बार आप अपनी किसी भी ट्रस्टेड स्टॉक ब्रोकर से या फाइनेंशियल एडवाइजर से डिस्कशन करने के बाद ही इस स्टॉक में अपना पैसा निवेश करें।